shahrukh khan की पठान और jawan तो सुपरहिट हो गई है, अब बारी है डंकी की। पर डंकी को लेकर एक बुरी खबर सामने आ रही है। हाल ही में shahrukh khan ने कहा कि उनकी अगली फिल्म डंकी एक प्रॉपर राजकुमार हिरानी वाली फिल्म होने वाली है, जिसमें हिरानी का मैजिक आपको देखने को मिलेगा। इस फिल्म में ऑडियंस को कॉमेडी के साथ इमोशन भी देखने को मिलेगा और ये तो हिरानी की फिल्मों में होता ही है, यही तो उनका मैजिक है। इस साल नौ महीने में shahrukh khan ने दो ब्लॉकबस्टर फिल्में दे दी हैं। पठान और jawan ने एकदम सिनेमा हॉल को एक मेला बना के रख दिया, लोग एंजॉय कर रहे हैं पूरा। और इसमें गदर ने भी अपना काम किया है पूरा। लोग मल्टीप्लेक्स में स्क्रीन के सामने आकर नाचते हुए आपको कमी दिखाई देते हैं, पर इन तीनों फिल्मों ने ये करके दिखाया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अब shahrukh khan की अगली फिल्म डंकी इस साल नहीं आएगी, वो टल सकती है। शाहरुख अपनी अगली फिल्म डंकी पर काम कर रहे हैं। ये फिल्म इस साल बाईस दिसंबर को रिलीज होने वाली थी, लेकिन कुछ ही दिनों पहले प्राइम वीडियो पर पठान की स्ट्रीमिंग शुरू हुई है। वहीं jawan साल के अंत तक ओटीटी पर आ सकती है। तो ऐसे में फिल्म मेकर डंकी के लिए नई रिलीजिंग डेट प्लान कर रहे हैं और फिल्म दो हज़ार चौबीस में रिलीज हो सकती है। आखिर ये movie होगी क्या, इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं, थोड़ी इसकी स्टोरी को जानने की कोशिश करते हैं। तो shahrukh khan ने हॉलीवुड वेबसाइट डेडलाइन से फिल्म रिलीज डेट के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि डंकी एक जर्नी फिल्म होगी, ये उन लोगों की कहानी से प्रेरित है जो विदेश से अपने घर और अपने देश वापस लौटना चाहते हैं। इस फिल्म में आपको कॉमेडी ड्रामा देखने को मिलेगा। इस फिल्म के साथ shahrukh khan पहली बार डायरेक्टर राजकुमार हिरानी के साथ काम करेंगे। कहा तो ये भी जाता है कि राजकुमार हिरानी ने मुन्ना भाई एमबीबीएस की स्टोरी shahrukh khan को ही पहले दी थी कि हाँ भाई साहब काम करो हमारे साथ, पर बाद में उन्होंने काम किया नहीं shahrukh khan ने, शायद उनके पास टाइम नहीं था। उन्होंने सोचा कि यार इसमें तो लव स्टोरी वाला एंगल है नहीं, क्योंकि तब shahrukh khan को लगता था कि अपन जो भगवान है, अपन जो बनाएगा वो बिक जाएगा, लव स्टोरी में ही अब उनका भविष्य है। पर बाद में जब उनकी लगातार फिल्में फ्लॉप हुई लव स्टोरी वाली, तब उनको पता लगा कि नहीं, अब ऑडियंस जाग चुकी है, अब ऑडियंस सी वाली ऑडियंस नहीं है जिसको एक ही तरह का सिनेमा देखने को मिल रहा है। अब ऑडियंस जागरूक हो गई है क्योंकि उनको हर तरह की फिल्में देखने का मौका मिलता है, वो जान गए हैं कि असली कंटेंट क्या है, इसलिए अब shahrukh khan उनके साथ काम कर रहे हैं। और वैसे भी अब देखो तो लंबे ब्रेक के बाद जब shahrukh khan आए तो पठान, jawan और ये डंकी तीनों अलग-अलग कंटेंट की फिल्में हैं, इसमें लव स्टोरी वाला सीधा-सीधा एंगल है नहीं, तो shahrukh khan अब समझदार हो गए हैं। राजकुमार हिरानी की बात की जाए तो संजू, पीके, थ्री इडियट, मुन्ना भाई सीरीज सब ब्लॉकबस्टर रही हैं उनकी। shahrukh khan ने आगे कहा कि इंग्लिश में फिल्म का नाम है डोंकी, लेकिन हमारे देश में खासकर पंजाबी इसे डंकी कहते हैं। हमारे देश के सबसे बेहतरीन डायरेक्टर में से एक राजकुमार हिरानी फिल्म के डायरेक्टर हैं, तो ज्यादा डरने की बात है। फिल्म के राइटर अभिजात जोशी हैं। ये एक ऐसी कहानी है जिसमें खूब सारे इमोशंस होंगे। ये उन लोगों पर बेस है जिन्हें अपनी लाइफ में कुछ हासिल करने के लिए एक अलग ही चुल मची होती है। और जब वो अपनी चुल पूरी कर लेते हैं, मतलब लाइफ में कुछ हासिल कर लेते हैं, तब उनको लगता है कि नहीं, अब हमको घर वापस लौट जाना चाहिए। उस दौरान उनकी ज़िंदगी में क्या बदलाव आते हैं, किन मुश्किलों से उनको गुजरना पड़ता है, ये सब आपको dunki movie में देखने को मिलेगा। shahrukh khan के साथ इस movie में लीड रोल में तापसी पन्नू आपको दिखाई देंगी। vickey koshal भी इस फिल्म में कैमियो रोल करते हुए दिखाई देंगे, जैसे कि पीके में था सुशांत सिंह राजपूत कैमियो रोल में थे, आमिर खान लीड में और साथ में थी अनुष्का शर्मा। इस movie के आने से पहले shahrukh khan, सलमान और कटरीना की फिल्म टाइगर थ्री में भी स्पेशल अपीयरेंस के रूप में दिखेंगे। ये फिल्म दिवाली पर रिलीज होगी, तो सब कुछ बुक है। और इस movie को डंकी को डिले करने का एक और मतलब बनता है कि अगर सलार movie दिसंबर में रिलीज हो तो ये एक अलग बड़ी वजह बन जाएगी इस movie को डिले करने का, क्योंकि दिसंबर में बड़ी बड़ी फिल्में आ रही हैं, जैसे एनिमल भी दिसंबर में आ रही है।
है।
अगर सब कुछ सही बैठ गया तो एनिमल एक बहुत बड़ी फिल्म बनकर उभरेगी और पूरे महीने फिर वही चलेगी। और साथ में फुकरे movie भी आ रही है दिसंबर में, तो फुकरे तो भाई साहब फ्लॉप होगी नहीं, वो अपना पैसा पूरा करके जाएगी। तो कम से कम दो वीक तो फुकरे लेगी ही। और एनिमल भी सेम डेट पर ही है, तो एनिमल भी अगर चल जाती है तो दो वीक वो भी लेगी, दोनों में बड़ा कंपटीशन देखने को मिलेगा। और अगर सलार आती है तो सलार आखिरी के दिनों में आएगी, दिसंबर के आखिरी वीक में, और डंकी के भी आखिरी वीक में आने के ही प्लान है, तो यहाँ पर मामला गड़बड़ हो जाएगा। तो सलार ने भी दो डेट दे रखी है, या तो फिर दिसंबर में या तो फिर वो जनवरी में आएगी। तो देखते हैं कौन सी movie डिले होती है। अगर सलार जनवरी में आती है तो फिर डंकी जनवरी में उसके आसपास भी नहीं आएगी, और अगर दोनों movie टकराती हैं तो बहुत बड़ा वाला नुकसान होगा दोनों फिल्मों को। आपके क्या विचार हैं, movie डिले क्यों की जा रही है और इस movie की जो स्टोरी है वो आपने इससे पहले कौन सी movie में देख रखी है? जो भी विचार है मुझे कमेंट करके बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और क्या shahrukh khan की ये भी movie पठान और jawan की तरह ब्लॉकबस्टर होगी या फिर कुछ और देखने को मिलेगा? चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।